नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। थोड़ी देर आपके साथ रहूंगा, जरा इन आंखों में देखिए और इन आंखों में देखते हुए मानस जाप ओम शम शनिश्चराय नमः, इस जाप को करिएगा, हर दर्द, हर परेशानी, हर कष्ट से छुटकारा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, कौन नहीं चाहता कि जीवन में शांति हो? हम सभी चाहते हैं कि हमारे जीवन में शांति हो, लेकिन वो जो शांति जिसकी चर्चा मैं कर रहा हूं उस असली शांति का अनुभव ही नहीं है, तो फिर शांति कैसे हो? लेकिन ये हमारी भीतर में इच्छा हमेशा मौजूद रही है कि हम अपने जीवन में असली शांति को महसूस करें, और असली शांति हृदय के पास आने से मिले। और हृदय के पास आने का एक ही जरिया है, वो तत्व ज्ञान, वो आत्मज्ञान गुरु महाराज जी द्वारा जो प्राप्त होता है। ज्ञान ही हमें हृदय के पास लाएगा, और जब हम हृदय के पास आएंगे तो जो वास्तव में जीवन की शांति वो हमें अनुभव में आएगी। है ज्ञान गुरु महाराज जी का तो सुमिरण करिएगा, क्योंकि सुमिरण ही शांति देता है। और ज्ञान की आवश्यकता है। आप जानना चाहते हैं उस सुमिरण की विधि को, तो गुरु महाराज जी की दया से daati maharaj आपकी सेवा में है। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, मेरे आराध्य का आज जन्मदिन है, तो संपूर्ण राष्ट्र को शनि जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में स्वागत है। करिए शनिदेव के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा छुटकारा मिलेगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, मेरे आराध्य का अद्भुत दिन है और सोमवती अमावस्या है, और सोम सोमवती अमावस्या महादेव का अद्भुत पूजन होता है, तो गुरु और शिष्य आपका कल्याण करेंगे। दिल्ली एनसीआर की सभी शनि भक्तों से निवेदन कि शनि देव की जयंती के साथ साथ सोमवती अमावस्या भी है, करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, कष्ट और परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। अद्भुत दिन है साथियों, 30 मई 2022 शनि जयंती महोत्सव और सोमवती अमावस्या। श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। हृदय से आप सबको आमंत्रित कर रहा हूं मेरे प्रभु के जन्मदिन पर। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 30 मई 2022 की राशिफल और पंचांग की। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की अमावस्या, विक्रम संवत दो हजार उनासी ज्येष्ठ मास की 17 प्रवेश से सक्षम उन्नीस सौ चवालीस ज्येष्ठ 9 तदनुसार सोमवार 30 मई 2022।
सूर्यकालीन तिथि अमावस्या, सूर्यकालीन योग शुकर्मा योग है। योग का समाप्ति काल ग्यारह बजकर उनचालीस मिनट पर रहेगा शाम को। अगला योग धृति होगा। सूर्यकालीन करण नागकरण है। करण का समाप्ति काल शाम चार बजकर उनसठ मिनट, अगला करण किस्तुघन होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र कृतिका नक्षत्र है और नक्षत्र स्वामी सूर्य और नक्षत्र का समाप्ति काल सुबह सात बजकर बारह मिनट पर अगला नक्षत्र रोहिणी होगा और नक्षत्र स्वामी चंद्रमा। आज चंद्रमा स्वयं अपने नक्षत्रों में संचरण करेगा पूरे दिन। चंद्रमा वृषभ राशि में है और आज का महा उपाय है। दर्शकों मित्रों साथियों, आज शनिदेव जयंती है और सोमवती अमावस्या है। महादेव का पूजन करने से, शनिदेव का पूजन करने से जीवन में संपूर्ण परेशानी से छुटकारा। आज शनिदेव को तेल जरूर चढ़ाए। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सूर्य उदय से पूर्व श्रद्धापूर्वक महादेव का पूजन करने के उपरांत महादेव का पंचामृत से अभिषेक करना उत्तम माना गया। सोमवती अमावस्या पर शनि जयंती का पावन पर्व आपके लिए मंगलमय हो। प्रभु के चरणों में मेरी प्रार्थना। आज सोमवार का दिन है और बहुत से मित्रों ने कहा साहब पारिवारिक बहुत परेशानियां, वैवाहिक जीवन में बहुत कष्ट है, पारिवारिक जीवन में अनेकों दुखों का सामना करना पड़ रहा है और पति पत्नी एक साथ नहीं बैठ पा रहे, क्या करें। तो आज सोमवती अमावस्या है, सोमवार का दिन है और शनि जयंती भी है। दूध, घी, शहद, शक्कर और दही, ये पांच चीजें, दूध, दही, घी, शहद और शर्करा से भगवान शिव का ओम शशि शेखराय नमः, ओम शशि शेखराय नमः इस मंत्र का जाप करते भगवान शिव के शिव गिलोय का रस, पंचामृत या खाली दही से अभिषेक करते हैं तो जीवन की संपूर्ण परेशानी से छुटकारा मिलेगा। अद्भुत दिन है आज, ये आज का महा उपाय है, जरूर करें। बहुत से लोगों ने कहा साहब सकारात्मक सोच नहीं रहती है, मनोबल बहुत कमजोर रहता है, मानसिक वेदनाओं का सामना करना पड़ता है, क्या करें। तो आज सोमवार का दिन है साथियों, और ये उपाय आज प्रारंभ करें और लगातार 40 सोमवार करिएगा। सोमवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान ब्रह्म मुहूर्त में सर्वप्रथम गाय का कच्चा दूध, ध्यान रखिएगा भारतीय नस्ल की गाय हो तो और अधिक लाभ मिलेगा। गाय का कच्चा दूध, उसमें थोड़ा सा केसर, थोड़ी सी मिश्री और श्रद्धापूर्वक त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धिनम उर्वा रुक्मियु बंधनात् मृत्युमक्षमामृतात् मृत्युंजय मंत्र का जाप करते भगवान शिव के शिवलिंग पर अभिषेक करिए। और अभिषेक के बाद श्रद्धानुसार या 700 ग्राम दूध मिट्टी के पात्र में डालकर जो गली में कुत्ता घूमते हैं ना, उसे अपने हाथ से पिला दीजिएगा। लगातार 40 सोमवार करके देखिएगा, हर दर्द, हर पीड़ा और हर कष्ट से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। और बात करते हैं आज की ग्रह योगा की। प्रातःकालीन लगन वृषभ लगन है। सूर्यदेव, चंद्रदेव, बुधदेव वृषभ राशि में है। मंगलदेव, बृहस्पतिदेव मीन राशि में है। शुक्रदेव, राहुदेव मेष राशि में है। शनिदेव कुंभ राशि में और केतुदेव तुला राशि में। यह ग्रहों का संचरण और इन्हीं ग्रह योगायोगों के आधार पर 30 मई 2022 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छियालीस मिनट, अवधि पचपन मिनट। और ये पचपन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करिएगा। और ये अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को अति प्रिय है। आज का सुबह का चौगड़िया सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट से लेकर सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट तक, लाभ का चौगड़िया दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर तीस मिनट और अमृत का चौगड़िया शाम पांच बजकर तीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर बारह मिनट तक रहेगा। आज का राहुकाल प्रातः साढ़े सात बजे लेकर नौ बजे तक। राहुकाल के दिन शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा पश्चिम दिशा की है, ठीक मानी गई। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व दर्पण में मुंह देकर कुमकुम और केसर का तिलक भाल पे करके जाएंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। और अपने इष्ट देवता के चरणों में भी कुमकुम और केसर का तिलक करेंगे तो यात्रा ठीक रहे। तीस मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। तीस मई जिनका जन्मदिन होता है उनका मूलांक तीन होता है, क्योंकि तीन और जीरो को जोड़ेंगे तो तीन ही बचेगा। यानी जिनका जन्म तीस मई को होता है उनका मूलांक तीन होता है और उनके जीवन में अंक तीन का कहीं न कहीं कहीं न कहीं विशेष प्रभाव रहता है। मूलांक तीन के जो स्वामी ग्रह देवता है वो बृहस्पति देव है और मूलांक तीन पर बृहस्पति देव का प्रभाव होने के कारण आप अपने विचारों को बड़ी व्यवस्थित रूप से व्यक्त करते हैं। बहुत महत्वाकांक्षी, जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की इच्छा रहती है। छोटा कार्य, छोटी आय, छोटा पद, ये आपको स्वीकार नहीं है, पसंद नहीं है। आप ईमानदार है, बुद्धिमान है, उदार हृदय है, इसलिए आप सबको अपने साथ निभा लेते हैं। लेकिन कार्य क्षेत्र में आपकी हमेशा इच्छा रहती है कि आप अधिक से अधिक अधिकार आपके पास हो और ज्यादा से ज्यादा लोग आपके अधीन काम करें, आपकी बात को सुने। आप खुले विचारों के व्यक्ति, अपने पर दूसरों का नियंत्रण पसंद नहीं करते। आप दूसरों पर अपना प्रभाव जमाना चाहते हैं, उसे अपनी तरह कर अपना काम निकाल लेते हैं। आप सोन और शौकत के साथ जीते हैं। भौतिक सुख साधनों के प्रति आपकी लालसा रहती है। सामाजिक मान प्रतिष्ठा के प्रति आप बहुत संवेदनशील रहते हैं। उत्तम भोजन, गहरी नींद, सुंदर घर, वाहन, ये आपकी पसंद है। हल्का पीला रंग बड़ा शुभ रहेगा। गुलाबी और बैंगनी रंग भी आपके लिए लाभकारी रहता है। और जन्म कुंडली में बृहस्पति देव अनुकूल विराजमान है, मूल त्रिकोण का स्वामी है, अपनी राशि उच्च राशि में विराजमान है और भावों में सुदृढ़ विराजमान है, तो सवा पांच रत्ती पुखराज सोने में तर्जनी अंगुली में धारण करना बहुत शुभ रहेगा। आपकी क्षमता नहीं पुखराज पहननी तो किसी भी गुरुवार दिन हल्दी की अखंडित बिना घुन लगी गांठ लीजिए, जल गंगा जल पंचामृत से पवित्र करिए और ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप कर, करिए श्रद्धानुसार और पीले धागे में या पीले कपड़े में लपेट कर ताबीज का रूप दीजिए, गले में धारण करिए, पुखराज से ज्यादा फायदा देगा। बृहस्पति देव की आराधना, भगवान नारायण की आराधना आपके लिए बड़ी शुभ रहेगी। जीवन में कुछ सावधानियां जो आप ध्यान रखना चाहिए। आप जितना कमाते हैं उतना खर्च कर देते हैं, यानी आपकी संग्रह शक्ति कमजोर है, इस पर काम करना चाहिए।
आपके भीतर में स्वार्थ की भावना निहित होती, आप मतलब पड़ने पर विरोधियों से मिल जाते हैं और ये बहुत बड़ा अवगुण है। अवसरवादी आपको नहीं रहना है, इससे आपको नुकसान हो सकता है। आपके आदेश आदेशात्मक व्यवहार के कारण मित्र भी आपके शत्रु बन जाते हैं, हमेशा हुक्म चलाना जानते हैं, इस पे थोड़ा सा काम करें। आपके ज्यादातर मित्र आपका साथ नहीं देते हैं, वक्त करने पर वो आपके साथ विश्वासघात करते हैं, इसी नीति की वजह। आपके अपने पारिवारिक सदस्य ज्यादा ज्यादा पटरी पर रहे हैं, इस पे आपको काम करना, क्योंकि पारिवारिक सदस्य साथ आप पटरी नहीं बैठ पाते। तीस मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूँ पूरी वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें, और अगर जन्मदिन तो आप खुद इस उपाय को करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में इस उपाय को कर ले। पांच बेलपत्र, पांच मूंग के दाने, पांच शमी वृक्ष के पत्ते, पांच मोगरे के पुष्प, श्रद्धापूर्वक भगवान शिव का ध्यान करते श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित कर दे। जल गंगा जल मिश्री डालकर अपना नाम अपना गोत्र बोलकर भगवान शिव के शिवलिंग पर जल अर्पित करें। तत्पश्चात श्रद्धानुसार साबुत मूंग किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में दे दे। हर कष्ट हर परेशानी से छुटकारा मिलेगा। लगातार लगातार करें साल भर, हर सोमवार को करें और साल भर करें, कष्ट और पीड़ाओं से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं अब ज्योतिषी सूत्रों की। फिर दर्शकों मित्रों साथी, ये जो बारह भाव है, ये जो बारह खाने हैं, जिसे हम जन्मांग कहते हैं, जिसे हमें जन्म कुंडली कहते हैं, ये अद्भुत है। ये बारह मंत्रालय है। आपके जीवन की संपूर्ण संबंध इन बारह भावों से है। और किसी भी जन्मांग के, किसी भी जन्मांग में चंद्रदेव लगन दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, नवे, दसवें और ग्यारहवें भाव में बैठे हो, गोचर में नहीं कह रहा हूं, जन्म कुंडली में चंद्रदेव लगन दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, नवे, दसवें और ग्यारहवें भाव में बैठे हो तो श्रेष्ठ फल प्रदान करते हैं और आर्थिक पक्ष बड़ा मजबूत रहा। लेकिन चंद्रमा शुक्ल पक्ष का होना चाहिए, चंद्रमा बली होना चाहिए, शुभ ग्रहों से दृष्ट होना चाहिए। चंद्रमा अकेला किसी भी भाव में विराजमान ना हो, शुभ ग्रहों से दृष्ट हो और शुभ ग्रहों से युक्त हो, ऐसा चंद्रमा विद्वानों के मत के अनुसार बहुत बली माना जाता है और जातक के लिए हमेशा उत्तम फलों को प्रदान करता है और आर्थिक पक्ष में अच्छा लाभ देता है। नमो नारायण। देखिए आपका चंद्रमा कहाँ बैठा हुआ है। नमो नारायण। अब बात करते हैं राशिफल की। राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, आपकी नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए भी, बच्चों के लिए भी है। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्रमा दूसरे भाव में संचरण कर रहा है और चंद्रमा आज सोम के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि काम बनेंगे, विघ्न और बाधाओं से पीछा छूटेगा, कामकाज, नौकरी, व्यवसाय में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे और परिवार के साथ बैठने का मौका मिलेगा। कुटुंब परिवार संबंधी परेशानियों में कमी आएगी, कामकाज के अच्छे अवसर मिलेंगे, पारिवारिक परेशानियों से मुक्ति मिलेगी और आर्थिक पक्ष भी अच्छा रहेगा। लेकिन तीन बातें जिस पर ध्यान देना, एक, सूझबूझ और संयम से काम लेते हुए खर्चों पर नियंत्रण रखना है, पारिवारिक आवश्यकताओं पर ध्यान देना है और कार्य क्षेत्र में संयम बहुत जरूरी है। सफलता दान।
आप युवा हैं और विद्यार्थी हैं तो नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि काम आएंगे, काम सफल भी होंगे, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ भी होगा, शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे अवसर मिलेंगे और अपनों का साथ अच्छा रहेगा। लेकिन आज सोशल मीडिया, फेसबुक, इंस्टाग्राम जैसे, व्हाट्सएप जैसे मामलों में थोड़ा सा संवेदनशीलता बरते तो अच्छा रहेगा। क्या करें, वाणी और व्यवहार की अनुकूलता बना के रखें, सफलता अवश्य मिलेगी। क्या ना करें, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। मेष राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म निर्दोष स्नान उपरांत श्रद्धानुसार साबुत मसूर सफाई कर्मचारी विधवा महिला को दान में देंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि, लगन भाव में चंद्रमा और लगन भाव में चंद्रमा स्वयं के नक्षत्रों में संचरण करा, समय उत्तम है। कानूनी मसले हल होंगे, विरोधी अपने मंसूबे में नाकाम होगा, कारोबार का विस्तार मिलेगा, पूंजी निवेश का लाभ मिलेगा, आर्थिक लाभ के साथ साथ कामकाज, नौकरी, व्यवसाय, रिश्तों में स्थिरता और सफलता प्राप्त होगी। पारिवारिक जीवन अनुकूल लेकर मन में प्रसन्नता रहे। आप युवा हैं, आईआईटी में हैं, आप आर्किटेक्ट हैं, आप इंजीनियर हैं या हायर एजुकेशन में हैं या फिर एलएलबी या फिर वकालत कर रहे हैं, अच्छे अवसर प्राप्त होंगे आप। शानदार सफलता और शिक्षा के क्षेत्र में आपकी मनोकामना पूरी होगी। क्या करें, आज बुजुर्गों की आज्ञा का पालन आपके लिए शुभ रहेगा। क्या ना करें, बेवजह के बाद विवाद में ना पड़े। शुभ अंक चार, शुभ अंक नीला, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। वृषभ राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार अरहर की दाल, धुली अरहर की दाल किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में देंगे तो बड़ा उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि, बारहवें भाव में चंद्रमा, बारहवें भाव में चंद्रमा स्वयं के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय थोड़ा सा सावधानी का संकेत है। एक बहुत जरूरी है, आज पूंजी निवेश नहीं करें, चाहे वो जमीन जायदाद हो, चाहे प्रॉपर्टी हो, चाहे वाहन हो। दूसरा बहुत जरूरी है, व्यवसाय विस्तार से बचें, साझेदारों के साथ झंझट नहीं हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। जीवन साथी के साथ टकराव से बचिएगा और कार्य क्षेत्र पर नियमों का पालन करना बहुत जरूरी, क्योंकि कार्य क्षेत्र पर बाधा उत्पन्न होगी, व्यर्थ के खर्च बढ़ेंगे, कार्य क्षेत्र और परिवार में तनाव की संभावना और आज वाहन से चोट लग सकती है, स्वास्थ्य में भी गिरावट हो सकती। डरा नहीं रहा हूं, पहले से समझा रहा हूं, इस क्षेत्र पर सावधानी से काम करें। आप युवा हैं, कार्य में सावधानी अपेक्षित है, स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ सकता है और तनाव आप पर हावी हो सकता है। विद्यार्थियों और युवाओं को बहुत ही सावधानी से काम करना होगा। क्या करें, सचेत रहे अपने विचारों के प्रति, अपने खान पान के प्रति, अपने व्यवहार के प्रति। क्या ना करें, लंबी यात्रा स्वयं वाहन चला करना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग हरा, भाग्य आपकी पर केवल पैंतालीस परसेंट ही लाभ का संकेत रहा है। मिथुन राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार साबुत मूंग आप किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद व्यक्ति को दान में देंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते कर्क राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय अनुकूल है, लाभदायक, स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, घर परिवार का वातावरण आपके पक्ष में रहेगा, आय की प्राप्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, कार्य में रुचि अच्छी रहेगी और आपके अधिकार बढ़ेंगे और आजीविका के क्षेत्र में विस्तार से धन लाभ भी होगा। आप विद्यार्थी और युवा हैं, युवाओं के लिए आज होटल मैनेजमेंट, ह्यूमन रिसोर्सेज संबंधी कार्यों में मैं मतलब आप एमबीए कर रहे हैं तो नौकरी में, व्यवसाय में अच्छे अवसर मिलेंगे। उच्च शिक्षा हासिल कर रहे विद्यार्थियों के लिए समय अपनी क्षमता दिखाना है और लाभ अच्छा मिलेगा। क्या करें, अपनों से बड़ों को खुश रखने का आज प्रयास करें तो बड़ा बेहतर रहेगा। क्या ना करें, अपनों से मनमुटाव ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग सलेटी, भाग्य आपकी पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं कर्क राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार चावल किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दीजिए जिसे वास्तव में भोजन की आवश्यकता है। नमन और बात करते हैं सिंह राशि, दसम भाव में चंद्रमा और दसम भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण करा, समय शुभ और अनुकूल है। भूमि, भवन, वाहन प्राप्ति का प्रबल योग है। व्यवसाय में, नौकरी में, जॉब में, कामकाज में आज विशेष लाभ होगा और कार्य विशेष में अच्छी सफलता की वजह से आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। व्यवसाय में उन्नति के अवसर मिलेंगे, मन में शुभ विचारों का उदय होगा, सरकारी कार्य में सफलता मिलेगी और तीर्थ यात्राओं का योग भी है और माता पिता का सहयोग अच्छा रहेगा। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी, कार्य में आपको सफलता मिलेगी। क्या करें, सामाजिक जिम्मेदारियों के प्रति सजग रहना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, जरूरतमंद व्यक्ति की आवश्यकता को अनदेखा ना करें। यदि आप सक्षम हैं तो उसे सहयोग करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग बैंगनी, भाग्य आपकी पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार गुड़ गौशाला में दान दीजिए या गाय को अपने हाथ से खिलाइए। बहुत उत्तम उपाय है आपके लिए। नमन और बात करते हैं कन्या राशि, नवम भाव में चंद्रमा, नवम भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहे, घर परिवार, समाज और कुटुंब का वातावरण आपके पक्ष में रहेगा, मनोआवश्यकताओं की पूर्ति रहेगी और मनोबल मजबूत रहेगा और पिता या पिता तुल्य व्यक्ति का सहयोग बड़ा अच्छा रहेगा। पिता और पिता तुल्य व्यक्ति के सहयोग से कैरियर, कारोबार, नौकरी में सहजता आएगी और कष्टों से छुटकारा मिलेगा। सब प्रयासों से भी कार्य सफलता आज मिलेगी, आपके प्रयास भी आज काम आएंगे। बस सहयोगियों को भी अनुकूल बनाए रखना आवश्यक होगा। आध्यात्मिक क्षेत्र में रुचि रहेगी, कारोबारी और धार्मिक यात्राओं का योग भी और अपने हाथ से सहयोग करने का मौका भी मिलेगा। आप विद्यार्थी और युवा हैं, प्रयासों के अनुकूल सफलता मिलेगी, परिवार का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और मेहनत के अनुरूप शिक्षा और धन लाभ भी प्राप्त होगा।
शिक्षा के क्षेत्र में सफलता और कैरियर के क्षेत्र में अच्छी सफलता। क्या करें, अपने संबंधों को अनुकूल बनाने के लिए थोड़ा सा विनम्र स्वभाव अपनाएं। क्या ना करें, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। कन्या राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत आज नौ वर्ष की कम आयु की कन्याओं को हरी वस्तुओं का दान देना बहुत शुभ रहेगा। हरे वस्त्र भी हो सकते हैं, हरी सब्जियां भी हो, हो सकती हैं, जो आपकी श्रद्धा। नमन बात करते हैं तुला राशि, अष्टम भाव में चंद्रमा और अष्टम भाव में चंद्रमा स्वयं के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। भाग्य आज आपके पक्ष में करवट नहीं रह रहा है, समय प्रतिकूल है, मान सम्मान की चिंता है, अनैतिक कार्य और अनैतिक संबंधों की वजह से मोटा कष्ट उठाना पड़ सकता है। और आज आपके आसपास के लोग, आपके पारिवारिक सदस्य आपके अपने आप को सहयोग नहीं करेंगे, इसलिए सावधानी से काम करें। कोई पैतृक संपत्ति का मामला है तो आज बचना चाहिए। परिवार में कलह का वातावरण न बने, इस पे आपको विशेष काम करना होगा। कोर्ट कचहरी के चक्कर न लगाने पड़े, रिश्तों और नियमों का उल्लंघन ना करें। आप युवा और विद्यार्थी हैं, लापरवाही और असावधानी दुख दे सकती भाई, किसी पर किया गया अंधा विश्वास नुकसान दे सकता है, सावधानी अपेक्षित है। क्या करें, अपने आसपास के संबंधों को सुधारें कि मुसीबत में आपके अपने ही आपको साथ दें। क्या ना करें, संभव हो तो किसी के साथ लंबी यात्रा स्वयं वाहन चलाकर नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग बैंगनी। भाग्य केवल चालीस परसेंट ही आपको लाभ का संकेत दे रहा है। तुला राशि वालों, आज श्रद्धा अनुसार घर में चावल पकाइए, भोजन के रूप में चावल दाल अपने हाथ से खिलाइएगा और मीठे चावल खिलाएंगे तो सोने में स्वाद। और बात करते हैं वृश्चिक राशि, सप्तम भाव में चंद्रमा। सप्तम भाव में चंद्रमा स्वयं के नक्षत्रों में आज चंद्रमा संचरण कर रहा है। समय शुभ है, अनुकूल है, महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने का अवसर मिलेगा। भाग्य आपके साथ है, बिगड़े हुए कार्य बनेंगे, भाई बंधु और मित्रों के संबंध सुधरेंगे, यात्रा अच्छी रहेगी, कारोबारी यात्रा बड़ी लाभदायक रहेगी और आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ आसपास का वातावरण आपके पक्ष में रहेगा। आप युवा और विद्यार्थी हैं, आज कामकाज, नौकरी, एजुकेशन के क्षेत्र में आ रही अनावश्यक परेशानियों और कष्टों से छुटकारा जरूर मिलेगा, अच्छा रिजल्ट मिलेगा नौकरी और एजुकेशन के क्षेत्र में। क्या करें, कार्य के प्रति जिम्मेदार बने रहना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, अपनी विलासिता पर अंकुश लगाइए। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत देने वृश्चिक राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान श्रद्धानुसार साबुत मसूर किसी जरूरतमंद वयोवृद्ध व्यक्ति को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमनन बात करते हैं धनुराशि, छठे भाव में चंद्रमा। छठे भाव में चंद्रमा स्वयं अपने नक्षत्र में संचरण करा, समय उत्तम है, कार्य क्षेत्र पर आपकी पकड़ होगी, कामकाज, नौकरी, व्यवसाय में अच्छे अवसर मिलेंगे, सहकर्मियों और बॉस के साथ संबंधों में सुधार होगा और कार्य क्षेत्र पर कार्य क्वालिटी की वजह से काम की जो क्वालिटी वो बड़ी उत्तम रहेगी। आपका मान सम्मान, यश या इंक्रीमेंट भी बढ़ सकता है। कंपटीशन, प्रतियोगिता में विजय होंगे, शत्रु अपने मंसूबे में नाकाम होगा, शास्त्र और पराक्रम और तेज बढ़ेगा और मातृ पक्ष से सहयोग मिलेगा। आप युवा हैं, विद्यार्थी हैं, आज नक्षत्र गणना शुभ समाचारों का संकेत दे रही है। अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। कामकाज और कैरियर को लेकर अच्छा महसूस करेंगे। अभिभावकों, शिक्षकों और मित्रों और पारिवारिक सदस्यों का अच्छा सहयोग मिलेगा। विदेश जाकर अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। क्या करें? कार्य संबंधी गोपनीयता बना के रखें। क्या ना करें? विवादित मुद्दों पर न पड़े। शुभ अंक तीन, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है धनराशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार साबुत हल्दी किसी जरूरतमंद महिला को दान में दीजिएगा, महिला सुहागन होनी। हमने बात करते हैं मकर राशि, पंचम भाव में चंद्रमा, पंचम भाव में चंद्रमा श्रम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय इस बात का संकेत है काम बनेंगे, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, पारिवारिक वातावरण अच्छा रहेगा, समाज और प्रतिष्ठित लोगों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे और सामाजिक सेवाओं के साथ साथ सामाजिक सरोकार भी अच्छा रहेगा। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही थोड़ा सा नौकरी के क्षेत्र में बॉस से बना कर और पारिवारिक जीवन में सफलता मिले तो पारिवारिक लोगों की आवश्यकता पर ध्यान दीजिए और संतान पक्ष को लेकर लापरवाही नहीं। लॉटरी, शेयर या जुआ में धन लगाएंगे तो नुकसान हो सकता है। आप युवा हैं, भाग्य अनुकूल होने से कामकाज नौकरी में अच्छी सफलता मिलेगी, परिणाम अच्छा मिलेगा। चाहे वो भाषा हो, चाहे अकाउंट हो, चाहे मैनेजमेंट हो, इस क्षेत्र में यदि आप काम कर रहे हैं तो बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में परीक्षा और प्रतियोगिता लाभदायक रहे। क्या करें? कार्य या वार्ता दोनों को गोपनीय बनाकर रखें। क्या ना करें? विशेष कार्य में जल्दबाजी नहीं। शुभ अंक आठ, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म तो स्नान उपरांत श्रद्धानुसार उड़द नौ वर्ष की कम आयु की कन्या को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रमा, चतुर्थ भाव में चंद्रमा श्रम के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना ये करें भाई आज परेशानी है, सितारों की चाल प्रतिकूल है, भावनाओं पर काबू रखें, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले, रिश्तों की कदर करें, जो आपके अपने हैं उनकी आवश्यकताओं पर ध्यान दीजिए, उनकी बातों को सुनिए, गैर कानूनी कार्य से बचे, अन्यथा दंड की संभावना है, परेशानी की संभावना है, मानसिक तनाव है। यदि आप भोग विलास की प्रवृत्ति पर अंकुश नहीं लगाए तो मान सम्मान और धन की हानि होगी। आज वाहन खरीदने और बेचने में दोनों में नुकसान है, ध्यान से काम करें। डरा नहीं रहा हूं, बता रहा हूं, मानो न मानो ये आपकी मर्जी, मैं डराता नहीं हूं। प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। आप युवा हैं, रात्रि भ्रमण से बचें, गलत संगत से बचें, तथाकथित मित्र आपको नुकसान दे सकते हैं। क्या करें? कार्य में स्वजनों का सहयोग ले और स्वजनों के साथ संयम से रहे। क्या ना करें? दूसरों के कार्य में दखलंदाजी ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में केवल केवल तीस परसेंट ही लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार देसी चने किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद लोगों को अपने हाथ से बांटेंगे तो बड़ा शुभ रहेगा, या फिर गौ, गौशाला में दान दीजिएगा। नवनान बात करते हैं मीन राशि, तीसरे भाव में चंद्रमा, तीसरे भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय उत्तम है, उच्च अधिकारी से मधुर संबंध बनेंगे, शास्त्र और पराक्रम में वृद्धि होगी, आपकी मनोभिलाषाओं की पूर्ति होगी और मनोबल बहुत मजबूत और रुके हुए काम बनेंगे। सामाजिक पद और प्रतिष्ठा बढ़ेगी, भाई बंधुओं का सहयोग प्राप्त होगा। आप युवा और विद्यार्थी हैं, नौकरी के क्षेत्र में मनोनुकूल अवसर, स्थानांतरण और प्रमोशन की प्रभाव संभावना है। प्राइमरी शिक्षा, हायर शिक्षा, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिले। क्या करें? हिम्मत और साहस से कार्यों को पूर्ण करें। क्या ना करें, स्वजनों से कहा सुनी ना हो, इस बात पर ध्यान। शुभ अंक एक, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। मीन राशि वालों, प्रातःकाल श्रद्धापूर्वक प्रभु का पूजन करने के बाद श्रद्धानुसार चने की दाल पीले कपड़े में बांधिए और किसी गरीब जरूरत सुहागन स्त्री को, जरूरतमंद जो महिला है उसको दान दीजिए। हर कष्ट हर परेशान से छुटकारा मिले। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन मेरा था, न भय न भ्रम न भ्रांति न कोई तर्क न विवाद। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, अद्भुत उपाय के लिए तैयार हो जाइए। सुख और समृद्धि नहीं बढ़ रही है प्रयासों के बावजूद, कारोबार में सफलता नहीं मिली, नौकरी में स्थिरता नहीं आ रही। किसी भी माह के शुक्ल पक्ष के प्रथम शनिवार दिन रात्रि दस बजे अपने पूजा स्थान में चौकी पर शुद्ध कलश में जल, गंगा जल भरकर रख दे। श्रद्धापूर्वक मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए सात चुटकी चावल, सात दुर्वा, एक रुपया का सिक्का डाल दे। फिर एक छोटी सी प्लेट में चावल भरकर कलश के ऊपर रख दे और उसके ऊपर संपूर्ण व्यापार वृद्धि यंत्र स्थापित करें। ये अद्भुत यंत्र है साथियों, इस पे मैंने खूब काम किया है। यदि आपको आवश्यकता हो तो व्यापारी नहीं हूं भाई, ये यंत्र शनिधाम से मंगवा सकते। उस यंत्र को रखिए, चौमों का शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए, श्रद्धा पर पंचोपचार पूजन करिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करिए। हर रोज माँ लक्ष्मी का ध्यान करते, माँ लक्ष्मी के बीज मंत्र ओम लंग लक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए एक सौ आठ अखंडित चावल यंत्र पर अर्पित करें और चावल को पीले कर देंगे तो सोने में हल्दी से तो घर में सुख समृद्धि रहेगी, जबरदस्त लाभ मिलेगा। नमूना बात करते हैं, अगर अचानक कुत्ते ने काट लिया है तो ग्वार पाटा होता ना, उसकी एक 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 और से छील कर गुद्दे का जो पीसा हुआ गुद्दा पीसा हुआ ना, उसको लिए उसमें सेंधा नमक मिला दीजिए और काटे हुए स्थान पर लगा दीजिए और पट्टी बांध दीजिए। डॉक्टर को तुरंत दिखाएगा, इंजेक्शन जरूर लगेगा, लेकिन ये क्रिया चार दिन करिएगा, अच्छा लाभ मिलेगा, पीड़ा नहीं होगी, कष्ट से छुटकारा मिल जाएगा। ओम नमो नारायण। मित्रों और साथियों, ये आंकलन मेरा अनुभव है, दबाव नहीं। अधिकार सेकंड ओपिनियन का आपका है। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।